कभी किसी चीज का घमंड आ जाना तो एक बार समसान के चक्कर लगाना मेरे दोस्त तुमसे बहतरी इन लोग वहार राक बने पड़े हैं हम लड़कों की जिंदगी इतनी आसान नहीं होती एक तरफ माबाप के सपने दूसरी तरफ वो किसी और की नहो जाए इस बात कडर अब करियर पे फोकस करें या उस पे इस चकर में हम कहीं के नहीं रहते हम लड़के बरबाद होते नहीं कि ये जाते हैं सच कहूं तो कोई ऐसी लड़की मिल जाए जो गले लगा के बोले कि तू मेरी छोड़ करियर पे फोकस कर मैं कहीं नहीं जारी मैं तो सिर्फ तेरी ही हूँ हर लड़का काम्याब हूँ हमैनत खून में मेरे लगा मुश्किलों से कैसे डिल जाना सच कहूं तो कोई ऐसी लड़की मिल जाए जो गले लगा के बोले कि तू मेरी छोड़ करियर पे फोकस कर मैं कहीं नहीं जारी मैं तो सिर्फ तेरी ही हूँ हर लड़का काम्याब हूँ हम लड़कों की जिन्दगी तनी आसान नहीं होती एक तरफ माबाप के सपने दूसरी तरफ वो किसी और की नहीं हो जाए इस बात कडर अब करियर पे फोकस करे या उस पे इस चक्कर में हम कहीं के नहीं रहते हम लड़के बरबाद होते नहीं कि ये जाते है सच कहूं तो कोई ऐसी लड़की मिल जाए जो गले लगा के बोले कि तू मेरी छोड़ करियर पे फोकस कर मैं कहीं नहीं जारी मैं तो सिर्फ तेरी ही हूँ हर लड़का काम्याब हूँ कड़वा है पर सच है मेरी जान इस दुनिया में जिस इंसान से आप सबसे ज़्यादा मुहबत करते हो ना वही इंसान सबसे ज़्यादा दुख दे के जाता है बहुत भुरूर था उसे अपनी खुबसूर्दी का कि तुम जैसे 36 मिल जाएंगे अब रोके बोलती है वो 36 मिल के भी तुम जैसा ना हो पाएंगे अरे जाना है तो जा तेरी महबत अब हमें भी मनजूर नहीं प्यार में सर्थ ऐसा प्यार हमें कबूल नहीं और अभी तो बच्ची है पूरी जिन्दगी कोई मिल ही जाएगी जो बिना सर्थों के हमें भी तूट के चाहिए आज के जमाने में पैसा ही जात धरम गोत्र सब कुछ बन चुका है पैसा ना होगा तो आपके खुद के जात वाले आपको नकली बता देंगे इसलिए कमाओ बोचडी के अगर बीच से पचीस की उमर में तुम्हारे सपने तुम्हे सोने ना दे तो समझो जिन्दा हो तुम और इस उमर में तुम चैन की निन्द सो रहे हो तो पता नहीं क्यों जिन्दा हो